एक जंगल में एक लोमड़ी और एक चिड़िया रहती थी। दोनों की अक्सर जंगल में मुलाकात होती, मगर आज तक दोनों एक दूसरे के घर ना गए थे। एक दिन लोमड़ी ने चिड़िया से कहा कि कभी तुम मेरे घर दावत खाने आओ, मैं तुम्हारे लिए खिचड़ी बनाऊंगी। चिड़िया बोली, मैं तुम्हारे घर ज़रूर आऊँगी क्योंकि खिचड़ी मुझे बहुत पसंद है। अगले रोज़ चिड़िया दावत खाने लोमड़ी के घर गई और दोनों काफ़ी देर बातें करते रहे। जब बातों से फारिग हुए तो लोमड़ी खिचड़ी ले आई। लोमड़ी ने अपनी पड़ोसन बिल्ली को भी खाना खाने वहाँ बुला लिया। चिड़िया बिल्ली को देखकर परेशान हो गई। उसने सोचा कि लोमड़ी को बता दे कि वो बिल्ली के आ जाने से खौफजदा हो गई है, मगर खौफ के मारे ना तो उसने कुछ कहा और ना ही उससे कुछ खाया गया। वो दिल ही दिल में अफसुर्दा हो रही थी कि आखिर लोमड़ी ने आज ही अपनी खूनखार पड़ोसन को यहाँ क्यों बुला लिया, मगर कुछ कह भी ना सकती थी कि बिल्ली के तेज़ पंजे उसके सामने ही थे। वो चुपचाप एक कोने में दुबक कर बैठी रही। दूसरी तरफ मेज़बान लोमड़ी को इस बात की कोई परवाह न थी कि उसकी मेहमान बिल्ली से शदीद खौफजदा हो गई है, बल्कि वो तो चिड़िया की ये हालत देखकर दिल ही दिल में हंस रही थी। वो बार बार चिड़िया से पूछ रही थी कि और खिचड़ी लाऊं, मगर चिड़िया ने तो पहले ही कुछ ना खाया था और मज़ीद खिचड़ी क्यों मांगती, सो उसने मना कर दिया। कुछ देर बाद लोमड़ी को हंसते हुए देखकर चिड़िया की समझ में बात आ गई कि लोमड़ी ने जानबूझकर उससे मजाक किया है। चिड़िया ने उससे बदला लेने की ठान ली। कई दिन बीत गए। एक दिन चिड़िया ने लोमड़ी से कहा कि तुमने मुझे दावत दी, क्यों ना मैं भी तुम्हें दावत दूं, तो परसों मेरे घर दावत खाने आना, मैं तुम्हारे लिए मछली का सूप बनाऊंगी। ये सुनते ही लोमड़ी के मुंह में पानी आ गया। लोमड़ी मुकर्रा दिन चिड़िया के घर पहुंच गई। चिड़िया उसके लिए सूप लाई, लेकिन वो एक सुराही में था। सुराही में लोमड़ी सूप नहीं पी सकती थी क्योंकि सुराही का मुंह लंबा था और लोमड़ी का मुंह सुराही में नहीं जा रहा था। लोमड़ी चिड़िया को कहना चाहती थी कि वो उसे सुराही के बजाय किसी बर्तन में सूप पिला दे, मगर अपनी हरकत भी उसे याद थी। उसे याद था कि उस दिन चिड़िया को अपने घर दावत पर बुलाकर उसने चिड़िया को भूखा रखा था और उसे तंग भी किया था। लोमड़ी समझ चुकी थी कि उसने दोस्त को दावत पर बुलाकर जैसा सलूक किया था, आज ऐसा ही बदला उसे भी मिल रहा है। उसको अपनी गलती का एहसास हुआ तो उसने चिड़िया से अपनी गलती की माफ़ी मांगी और फिर चिड़िया तो दिल की अच्छी थी ही, उसने भी फ़ौरन लोमड़ी को माफ़ कर दिया और बोली, बी लोमड़ी, जो हुआ उसे भूल जाओ। आज से हमारी दोस्ती का नया आगाज़ होगा और उस दोस्ती में हम कभी एक दूसरे को तंग नहीं करेंगे। लोमड़ी ने नन्ही सहेली से वादा कर लिया। फिर चिड़िया ने अच्छी तरह लोमड़ी की खातर तवाज़ा की। बच्चों, इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि हम भी किसी के साथ बुरा सलूक ना करें, क्योंकि ये बुरी बात है। दोस्त का दिल दुखाने से किसी को खुशी नहीं मिल सकती। वैसे भी सच्ची दोस्ती ये है कि दोस्त का हमेशा साथ दिया जाए, उसका ख्याल रखा जाए और उसे कभी जानबूझकर कोई तकलीफ़ ना दी जाए।